नमस्कार, मैं हूँ सतीश कौशिक, एक्टर, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और आपका चहेता हास्य कलाकार। मेरा नाम है कैलेंडर, मैं तो चला किचन के अंदर, और आप मुझे देख रहे हैं eye india पर। देखते रहिए eye India.
संत मलूक दास द्वारा स्थापित वनगढ़ आश्रम तमाम ऐतिहासिक धरोहरों को संजोए हुए है। यह आश्रम नैमिषारण्य क्षेत्र की चौरासी कोसीय परिक्रमा के पहले पड़ाव स्थल कोरोना के दक्षिण दिशा में स्थित है। बताया जाता है संत मलूक दास करीब 600 साल पहले अपने गुरु देव मुरारी की आज्ञा पर यहाँ आए थे। वह इलाहाबाद के पास स्थित कड़ा माणिकपुर स्थान से यहाँ पहुँचे थे। उन्हें चिंता थी कि वहाँ उन्हें भोजन कौन देगा। इस पर उनके गुरु ने कहा था कि वहाँ भगवान तुम्हें मार मार कर खाना खिलाएंगे। बताते हैं वास्तव में ऐसा हुआ भी। इस घटना के बाद उन्होंने कहा था, अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, दास मलूका कह गए सबके दाता राम। जिस वटवृक्ष की खोह में बैठकर उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ, वह विशाल वृक्ष आज भी यहाँ विद्यमान है। बताते हैं मठ में उनकी शैया चरण पादुका यहाँ रखी हुई हैं। मलूकदास द्वारा यहीं से गुरु परंपरा की शुरुआत भी की गई। उस समय यहाँ विशाल वन था, इसलिए मठ का नाम वनगढ़ आश्रम पड़ गया। मलूकदास कुछ दिन यहाँ ठहरे, उसके बाद अपने शिष्य राघवदास को मठ की जिम्मेदारी सौंपकर भ्रमण करने चले गए। मौजूदा समय आश्रम में संत परंपरा की धारा महंत संतोष दास खाकी प्रवाहित कर रहे हैं। आश्रम के इतिहास व महात्म पर प्रकाश डालते हुए संतोष दास ने eye india से कहा।
दरअसल ये जो आप वृक्ष देख रहे हैं, इसका इतिहास कुछ इस प्रकार से है। यहाँ इलाहाबाद के पास एक कड़ा माणिकपुर नाम का स्थान है, वहाँ पर एक महात्मा देव मुरारी जी रहते थे मध्यकाल में। उनके शिष्य का नाम मलूकदास जी था। तमाम महात्मा जब इधर उधर यात्रा करने के लिए जाया करते थे तो उन, उन्होंने भी कहा कि भाई हम भी जाएंगे यात्रा करने। थोड़ा सीधे साधे थे मलूकदास जी, तो उन्होंने कहा कि भाई जाओ। तो कहा कि वहाँ पर महाराज यहाँ पर हम रहते हैं तो आप डांट डपट कर हमको खिला ही देते हैं जब हम नाराज़ होते हैं, वहाँ कौन खिलाएगा हमें। तो महाराज ने कहा कि जाओ वहाँ तुम्हें भगवान मार मार कर खिलाएगा, भगवान सबको खिलाते हैं। तो वो घूमते घूमते नैमिषारण्य है, नैमिषारण्य में परिक्रमा का काल था। वो पहले दिन यहीं पर उनका विश्राम था, इस वट वृक्ष को देख करके वो यहीं बैठ गए और कहा कि देखें भाई भगवान कैसे खिलाता है। यहाँ पर कुछ किसानों ने इसी बट की टहनियों में रोटियां बांध रखी थी कि भाई दोपहर को विश्राम के समय उसे खाएंगे।
उधर से कुछ दस्यु आए तो उन्होंने रोटी देखी, उनको शंका हुई कि भाई ये रोटी कहीं जहर मिली ना हो, तो इसकी परीक्षण के लिए उन्होंने ढूंढा तो खोह में बैठे बाबा मलूकदास जी मिल गए और उनको जो है खाने के लिए कहा गया, लेकिन उन्होंने मना किया तो उनको शंका बढ़ी और मार पीट करके वो रोटियां खिलाई। यहाँ पर गुरु की बात सिद्ध हुई कि भाई उन्होंने लिखा भी है, अजगर करे न चाकरी पंछी करे न काम, दास मलूका कह गए सबके दाता राम। इस तरीके से मलूकदास जी कुछ दिन यहाँ ठहरे और उसके बाद अपने शिष्य श्री राघव दास जी महाराज को यहाँ आसन का भार छोड़ करके और भ्रमण करने के लिए चले गए। अच्छा, इसके बाद फिर वहाँ पर यहाँ एक ऐमा गांव है, वहाँ के जमींदार पुत्र थे द्वारिका सिंह जी, वो यहाँ शिकार खेलने के लिए आए तो यहाँ एक हिरन था, उसको मार दिया। बाबा ने कहा भाई हिरन जिंदा करो जैसे तुमने मारा है। तो कहा भाई जिंदा कौन करेगा, जो जिंदा करेगा उसकी जीवन भर लंगोटी छाटेंगे हम। तो बाबा ने हिरन जिंदा कर दिया। और फिर वो जो बाबा द्वारिका दास जी थे वो यही द्वारिका सिंह जी द्वारिका दास हो गए और यहीं पर दीक्षा लेकर के और आसन की सार संभाल करने लगे। द्वारिका दास जी के शिष्य श्री बाबा रघुबर दास जी, रघुबर दास जी के शिष्य श्री बाबा भारत दास जी ने यहाँ पर चालीस साल तक तपस्या की, एक पैर से खड़े होकर के। कहते हैं औरंगजेब अथवा औरंगजेब का पुत्र बहादुर शाह जफर, वो यहाँ इधर से निकला अपनी सेना लेकर के, तो उसने उसको प्यास लगी तो उसने कहा कि बाबा हमको जल का संधान कीजिए। तो कहा भाई मैंने तो चालीस साल से जल पिया ही नहीं है, पड़ोस में कुआं है, जाओ वहाँ से जल भर लो। कुआं पर गए तो कुएं में मसक नहीं डूब रही थी उसकी, तो कहा जल कम है इसलिए मसक नहीं डूब रही है। तो बाबा ने कहा कि भाई साम्राज्य हैं आप पूरे भारत के, जाओ उससे को थोड़ा टेढ़ा हो जाए और जल मसक में आ जाए। लेकिन ऐसा शंका करने पर उसने कहा जाओ कह दो जा करके, भारत दास जी ने कहा है कि अतिथि सेवा के लिए जल की जरूरत है, थोड़ा टेढ़े हो जाओ। ऐसा ही हुआ, जब कहा गया तो कुआं टेढ़ा हो गया। आज भी वो टेढ़वा कुआं नाम से जाना जाता है, यहीं पड़ोस में है। और फिर उसके बाद उनके शिष्य बाबा भारतदास जी के हरिदास जी महाराज हुए, उनको अणिमा सिद्धि थी, उनकी अपहृत वो सारी जागीर अपहर अपहरण कर ली गई, मतलब अधीनस्थ कर ली गई ईस्ट इंडिया ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा। तो हवा बन करके लॉर्ड विलियम बेंटिंक के आवास पर गए और उसको तीन थप्पड़ मारे। और तब उसने पूछा भाई आप कौन है? तो कहा मैं जो है हरिदास हूँ, भारत का सिद्ध। तो उसने लिखा है कि हरिदास अपने को भारत का सिद्ध कहता है और इसको हवा में घुल करके मारने की ताकत है और ईस्ट ईस्ट इंडिया कंपनी इसके चमत्कार को देख करके इसकी अपहृत जागीर ये बख्शीश में देती है। ईस्ट इंडिया कंपनी अथवा भारत के अन्य आने वाली सरकारों का इस पर कोई हक हुकूम न होगा। तो इस तरीके से बाबा हरिदास जी के शिष्य श्री बाबा अयोध्या दास जी हुए और उनके शिष्य श्री बाबा दनकुदास जी महाराज हुए और उन्होंने ये सारी संपत्ति जो भी थी वो एक ट्रस्ट बना करके और ठाकुर जी के श्री चरणों में समर्पित करके स्वयं सर्वाकार बन गए। और उसके बाद उनके शिष्य और हमारे श्री गुरुदेव श्री एक सौ आठ योगीराज स्वामी चरणदास जी महाराज खाकी और उनका मैं महान संतोष दास खाकी शिष्य हूँ। और यहाँ पर उनके बाद आसन की सेवा समार और साधु सेवा, ठाकुर जी की पूजा आरती आदि की व्यवस्था करता हूँ और यहाँ की मर्यादा जैसे भी मेरे से संभव होता है, निर्वहन होता है, वो मैं करता रहता हूँ।
जिला मुख्यालय से 42 किलोमीटर दूर हम एक वृक्ष के पास मौजूद हैं, जहां मलूक दास जी को ज्ञान प्राप्त हुआ था। उन्होंने लिखा था, अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, और दास मलूका कह गए सबके दाता राम। यहाँ पर आश्रम बनाकर निवास किया और गुरु परंपरा को आगे बढ़ाया। राजेंद्र सिंह, eye india के लिए संदना से सीतापुर।
eye india के लिए संदना से राजेंद्र सिंह की रिपोर्ट।
नमस्कार, मैं हूं सतीश कौशिक, एक्टर, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और आपका चहेता हास्य कलाकार। मेरा नाम है कैलेंडर, मैं तो चला किचन के अंदर, और आप मुझे देख रहे हैं eye india पर। देखते रहिए eye India.
खबर आपकी, नजर हमारी, देखते रहिए eye India.